हेलो, आप देख रहे हैं self Gyan और आज बात करेंगे कि ms 91 में कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपको एग्जाम के लिए करने हैं अच्छे मार्क्स लाने के लिए। और उसकी एक EBOOK भी है जिसको आप कर सकते हैं, जिसके अंदर क्वेश्चन और आंसर दोनों हैं। तो चलो शुरू करते हैं। ये है ms 91 की बुक, EBOOK जो मैंने बनाई है एडवांस strategic management की, जिसके अंदर लॉन्ग और शॉर्ट आंसर दिए हुए हैं जो आपको करने हैं। इसमें सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हुए हैं जो बार-बार एग्जाम में आते हैं। अगर वो भी आपने कर लिए तो आप अच्छे मार्क्स के साथ आप इसको पास कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको इसी स्ट्रेटेजी का ध्यान रखना है कि कौन-कौन से आपको क्वेश्चन करने हैं। एक-एक करके मैं क्वेश्चन बताऊंगा, लोट भी, लॉन्ग भी बताऊंगा और शॉर्ट भी बताऊंगा। और ये जो क्वेश्चन है अकॉर्डिंग टू द प्रायोरिटी रखा गया है इनको मैंने। जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सबसे पहले है और धीरे-धीरे नीचे जो है प्रायोरिटी कम होती जाएगी। तो सबसे पहले हम फर्स्ट प्रायोरिटी वाले क्वेश्चंस की बात करेंगे जो ms 91 के अंदर है। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आता है वो है अप्रोचेज बतानी है कॉर्पोरेट मैनेजमेंट की और उसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे करते हैं कॉर्पोरेट प्लान को, तो वो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, उसके नेक्स्ट क्वेश्चंस के ऊपर जाएंगे हम, क्वेश्चन नंबर 2। तो वो है what do you understand the role and responsibility of B O Ds, यानी कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, डायरेक्टर्स जो होते हैं उनकी रोल क्या होती है, उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं, वो आपको पता होना चाहिए। तो उसी ये उसका आंसर है। तो आपको इन सब क्वेश्चंस को जो है ये क्योंकि बार-बार आते हैं तो इनको आपको करना है। ये पिछले 15 इयर्स के ऊपर क्वेश्चन पेपर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो आपको बताए गए हैं। इसमें जो तीसरा क्वेश्चन है identify the characteristic of the dynamic environments and explain the different strategy applied in a dynamic environment. तो ये क्वेश्चंस भी आपको करने हैं। और ये EBOOK नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप थोड़ा सा अमाउंट उस पर पे करोगे तो डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, सीधा अपने फ़ोन में उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप जो बुक्स हैं आपको इशू हुई है उससे भी इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं, कोई इतना बड़ा इसमें इशू नहीं है, बट उसमें आपको थोड़ा सा उसमें ढूंढना पड़ेगा। तो इसमें ये है जो क्वेश्चन नंबर 4 है बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, explain the importance of R and D strategy and competitiveness of a firm, competitive advantage क्या है आर एन डी की, वो आपको डिस्कस करनी है इस क्वेश्चंस के अंदर। जो क्वेश्चन नंबर 5 है वो है टाइप ऑफ सोशल ऑडिट्स क्या होती है, उनके बारे में आपको बताना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर बार आता है ये भी। इसमें जो क्वेश्चन नंबर 6 है ms 91 के अंदर, तो आपको डिफरेंस बताना है level of corporate strategy identify करना है various kind of corporate strategies को, तो वो आपको करना है। इसमें क्या है, आपको लगभग 7-8 क्वेश्चंस मिल जाएंगे जिसमें से आपको 5 करने हैं, आपको छूट मिलेगा, 100 मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा, तो आपको 5 करने हैं, 20 मार्क का एक क्वेश्चन रहेगा, तो उसमें आपको करना है। फिर भी अगर आपको कोई इशू आता है, कोई पूछना है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं आप।
ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर सात, what are the need of corporate governance and explain the corporate governance in Indian context के संदर्भ में आपको बताना है कॉर्पोरेट गवर्नेंस को, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन इस बुक के अंदर आपको मिलेगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको अच्छे मार्क्स लेके आने हैं तो उन पे ज़्यादा फोकस करना है, ये नहीं कि जो चीज़ें एग्जाम में नहीं आने वाली उनके ऊपर आप ज़्यादा फोकस करो, उससे क्या है आपके मार्क्स कम हो जाएंगे, ठीक है। What are the various strategies choice available for a company to global. Global जाने के लिए कौन सी स्ट्रेटेजिक चॉइस अवेलेबल होती है किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो उनके बारे में डिस्कस करना है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the use of IT strategy implementation every, ये हर एक एग्जाम में आता है, इसी मैंने लिए मैंने लिखा है इसको एवरी एग्जाम। तो आईटी स्ट्रेटजी वाले क्वेश्चंस को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। What are the use of IT in the strategy implementation, very very important question, लगभग हर एग्जाम में आ रहा है ये क्वेश्चन, ठीक है, तो इसको पक्का करके जाना है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, explain the C S R and importance for business. C S R क्या है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, और उसकी जो इम्पोर्टेंस है बिजनेस के अंदर वो क्या है, ठीक है। उसके हाँ बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। अब हाँ, यहाँ से हमारे सेकंड प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। ये भी एग्जाम के अंदर आए हैं, ये सब भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो इनको भी आपको करना है, ठीक है। और इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है नेचर एंड स्कोप जो है वो कॉर्पोरेट मैनेजमेंट का, उसको एक्सप्लेन करना है। एसेंशियल ऑफ कॉर्पोरेट प्लानिंग। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें explain the policy formulation process, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आपको क्या है करना है, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन है, और भी इसके अंदर क्वेश्चन है, वीडियो थोड़ा बड़ा होता जा रहा है तो हम अभी करेंगे शॉर्ट नोट के बारे में बात। तो फर्स्ट प्रायोरिटी वाले जो शॉर्ट नोट्स हैं, जो सबसे ज़्यादा इसमें शॉर्ट नोट आते हैं और ये लॉन्ग में भी आ जाते हैं क्वेश्चन, इसलिए इनको शॉर्ट समझ के नहीं चलना। जैसे सोशल ऑडिट्स और सी एस आर क्या है, ये सी एस आर पहले भी आया और यहाँ पे भी आ गया, इसके साथ में यहाँ पे सोशल ऑडिट को डिस्कस करना है, तो वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट, तो इसको आपको कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चंस के बारे में हम बात करेंगे। रोल ऑफ सीईओ, सीईओ का रोल क्या होता है, फंक्शंस क्या होता है, वो सब आपको बताना है, ठीक है। उसके बाद सी एस आर क्या है एंड कॉर्पोरेट अकाउंटेबिलिटी क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आता ही आता है तो इसको करना ही करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार में आपको बिजनेस एंड इथिक्स क्या है वो आपको पता होने चाहिए, उसके ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शॉर्ट नोट आता ही है, कभी लॉन्ग में आ जाता है कभी शॉर्ट में आ जाता है। तो इस तरीके से और भी शॉर्ट नोट्स हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, तो उनको आपको करना है। इसके ऊपर और भी वीडियो बनाई हुई है। मैक्सिमम MBA की जो ebooks हैं वो मैंने डाल दी है डिस्क्रिप्शन में, अगर आपको पढ़ना है और एग्ज़ाम के टाइम पे आपको कम टाइम है तो सिर्फ ये क्वेश्चन भी कर लोगे दो तीन दिन के अंदर तो आप अपने एग्ज़ाम को आसानी से क्लियर कर सकते हो अच्छे मार्क्स के साथ मिनिमम एफर्ट में। तो आप अपडेट रहें self Gyan के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, कोई इशू आता है तो नीचे कमेंट करें और इन सब क्वेश्चन को आपकी हेल्प के लिए बनाया है ताकि आप जो इसको कंप्लीट कर सको और अपने एग्ज़ाम को आसानी से अच्छे मार्क्स के साथ क्लियर कर सको। Best of luck, thank you.